दोस्तों मीत सीरिल के अपकमी एपिसोड में आप लोग देख पाएंगे कि मीत हुड़ा एक बार फिर से सभी के सामने ये करा देती हैं कि ये जो बर्फी देवी हैं ये बलकि अपने बेटे या इसा की खोसी के लिए नहीं बलकि ये अलावत परिवार को बरबात कर देना चा नहीं रखेगी और नहीं इसका बेटा यानी की दीब जो कि इससे कोई प्यार करता है क्योंकि इनकी मिली भगत है दोस्तों आप लोगों को बता देना चाहता हूं कि जल्दी ही कहानी में एक बहुत बड़ा टूष्ट और देखने को मिलेगा जहां पर मीत अलावत सबसे ब लोगों के सामने आने वाली है क्योंकि जिसमें मीत हुड़ा बोलती हुई नजर आने वाली है कि ये परिवार किसी और का नहीं है बलकि ये मेरा परिवार है और अगर मेरे परिवार टूडता है तो इसमें सबसे ज़्यादा मुझे दुख होगा क्योंकि मैं अपने परिव कि ये सब कुछ जो हो रहा है ये सब कुछ होने दे मंजरि दोस्तों आप लोगों को बता देना चाहता हूं कि जहां बर्फी देवी लगातार यालिगास लगाती हुई नजर आ रही है और यालिगैसन इस तरीका से लगा लेकिन दोस्तों मीत हुड़ा कहीं जाने वाली नहीं है और वो लगातार मीत अलावस से बोलती हुई नजर आ रही है कि मिश्टर तोडुराम मेरा साथ दीजिए क्योंकि ये बरफी देवी जो है ये दहेज की लोबर है और कभी भी खुश नहीं रखेगी ईसा को साथ ही दोस